हम लोग शुरू करते हैं पर्सेंटेज ठीक है पर्सेंटेज दो शब्दों के संजोग्षे बना है इसमें दो शब्द है पहला है पर और दूसरा है शेंट पर मतलब होता है परती और सेंट का मतलब होता है सेंट का मतलब होता है यानि परती 100 बटा 100 समझ में आया जैसे एक लाइन में पर्तिशत का डिफनेशन लिखे आप एक लाइन में percentage का definition लिखे प्रतिशत दो शब्दों के संजोग से एक पर पर मतलब प्रती और दूसरा क्या है cent, cent का मतलब होता है 100, प्रती 100, बटा 100 एक लाइन में हम इसको ऐसे लिखेंगे वैसा भिन, वैसा भिन, जिसका हर 100 हो वैसा भिन, जिसका हर, हर मतलब समझते हैं जैसे a by b अगर कोई fraction है तो a को बोलते है uns, numerator और b को बोलते हैं हर, यानि denominator तो वैसा भिन, जिसका हर 100 हो वैसा भिन, जिसका हर 100 हो उशे प्रतिशत कहते हैं उशे प्रतिशत कहते हैं सब वैसा चоловी प्रतिशत कहते हैं झाल